movie के स्टार्ट में हमें एल्सा और आना को दिखाया जाता है जो
स्नो से खेल रही होती है और तभी वहाँ पे किंग आते हैं।
और वो उनको वहाँ पे अपने बचपन की story सुनाने लगते हैं और वो बताते हैं कि कैसे वो फोर स्पिरिट्स मिलकर उस जगह को चलाती थे। वो जगह mejacl थी और वहाँ पे मेरे फादर ने उनको डैम बना के दिया ताकि वो लोग हमारे शहर में आराम से आ जा सके। और बताया कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मैजिक था, हर चीज़ मैजिक से ही चलती थी, पर तभी वहाँ के लोगों ने हमसे फाइट शुरू कर दी। और किंग बताते हैं कि इसी लड़ाई में मेरे फादर चले गए और वहाँ पर
उन स्पिरिट्स ने एक धुएँ की चादर दे दी, जिससे ना वो लोग अब कहीं बाहर जा सकते थे और ना ही अब कोई अंदर आ सकता था।
पर एल्सा और आना और सुनने के लिए अपनी मॉम को बोलती हैं और वो बताती हैं कि कैसे वहाँ पर सब लड़ाई हुई और वहाँ पर सब ख़त्म हो गया, लेकिन कोई अभी भी एक स्पिरिट है जो उन सबको ठीक कर सकती है। और सीन शिफ्ट होता है उनके प्रेजेंट में, जहाँ पे एल्सा किंगडम को रूल कर रही है और यहाँ पे वो सब अपने किंगडम को सजा रहे हैं क्योंकि आज कोई कार्निवल था। और इन सब के बीच में एल्सा को कोई सिंगिंग वॉइस सुनाई देती है जो सिर्फ एल्सा को ही सुनाई दे रही थी। और एल्सा को परेशान देखकर एना उससे पूछती है और वो कहती है कि मैं ठीक हूँ, और तभी एना उसको सुला देती है। पर एल्सा को नींद में भी अचानक से वो सॉन्ग सुनाई देने लगता है और वो उठ के बाहर जाती है। वो कोशिश करती है किसी तरह एक सॉन्ग से कनेक्ट किया जा सके और यहाँ पर उसकी mejacl पावर्स काम आती है और उसको पता चलता है कि ये वो ही स्पिरिट्स है। पर तभी एल्सा के mejacl स्नो ज़मीन पे गिरने लगती है, जिसको देखने के लिए सब बाहर आते हैं, पर तभी वो स्पिरिट्स उन पर अटैक कर देती है और वहाँ पर अभी सिर्फ तीन स्पिरिट्स उनको तंग करने वाली थी। और एल्सा सोचती है कि अभी वहाँ पर अर्थ को आना बाकी है और तभी वहाँ पर एल्सा उन सबको कहती है कि वहाँ से बाहर निकलो। और तभी वो लोग उन छोटे-छोटे बोनों के पास जाते हैं जिन उनका लीडर उनको बताता है कि तुम्हें इस राज को पता लगाना ही होगा, अब तुम्हें जाना होगा वहाँ पर। और एल्सा किसी को भी मुश्किल में नहीं डालना चाहती थी। और वो एल्सा को उसका थोड़ा सा फ्यूचर दिखाता है, जहाँ पे वो उसको डैम दिखाता है। और तभी एल्सा कहती है कि जाएंगे हम वहाँ पे, और वो सब वहाँ के लिए निकल जाते हैं। और वहाँ पे जाते हैं तो वो जो धुंध होती है वो एल्सा और आना लोगों को अंदर जाने देती है और अंदर वो लोग जाकर देखते हैं कि यहाँ पर कितनी ज़्यादा ब्यूटी है और वो लोग उस डैम को देखते हैं, पर तभी वो सब अलग-अलग हो जाते हैं और एल्सा और आना अलग हो जाती है, जिसकी वजह से आना परेशान हो जाती है और एल्सा को ढूंढने के लिए वहाँ से चली जाती है।
अब वो सब एक दूसरे को ढूंढते हुए थे कि तभी वो सब मिल जाते हैं, पर अभी भी उनको ओलफ नहीं मिला होता। जैसे ही वो उनको मिलता है तभी वहाँ पर स्टॉर्म आ जाता है और उन सबको अपने अंदर ले लेता है और वो सबको तो बाहर निकाल देता है वो, पर अभी भी आना एल्सा उसके अंदर ही होती है।
और वो अपने आप को बाहर निकालने की कोशिश करने लगती है और वो अपनी mejacl पावर यूज़ करती है और उसको कुछ पास्ट के सीन दिखा दिखाई देते हैं और वहाँ पर कुछ स्टेचूज बन जाते हैं जिसमें कुछ चीज़ें बनी हुई थी, मतलब पास्ट की कुछ चीज़ें बनी हुई थी और वो लोग बहुत ज़्यादा तभी उनको कुछ आवाज़ आने लगती है और वहाँ पर पता चलता है कि आयरन टेल के लोगों में और वहाँ के लोगों में अभी तक फ़ाइट चल रही है। पर तभी ओलफ उनको समझाने की कोशिश करता है, लेकिन एल्सा अपनी पावर यूज़ करके उन सबको गिरा देती है और ये देखकर वो सब काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं। और वो उनसे कहती है कि मैं आपका किंगडम ये ज़रूर बचा लूँगी और तभी वहाँ पे फायर स्पिरिट आ जाती है और वहाँ पे आग लगाने लगती है। एल्सा उसको रोकने की कोशिश करने लगती है और वो क्रिस्टो को कहती है कि आना को यहाँ से ले जाओ, उसको कोई ख़तरा ना हो। और वो हर जहाँ जहाँ से जा रही होती है फायर स्पिरिट वहाँ से ही एल्सा भी जा रही होती है और आखिर में जाके वो नॉर्मल हो जाती है और उसको कहती है कि मुझे फॉलो करो। जैसे ही एल्सा उसके पीछे जाने लगती है तभी वहाँ पर आना आ जाती है, उसको रोक लेती है क्योंकि वो उसको अकेले नहीं जाने दे सकती थी कहीं पे भी।
और एल्सा आना को परेशान देख के जो मॉम की उनकी शॉल थी वो आना को दे देती है और तभी वहाँ के लोग ये देख लेते हैं और वो कहते हैं ये तो हमारी ही शॉल है और वो उनको बताते हैं कि उनकी मॉम भी हम में से एक थी। और वो देखते हैं जबकि वहाँ के लोगों के पास शॉल्स और उनकी मॉम की उस पिक्चर के पास शॉल, तो तब उनको पता चलता है। और एरनडेल के लोग और उन लोगों में अब दोस्ती हो चुकी थी और उनमें से ही एक लड़की उसको बताती है कि कैसे ये सारों जहाँ पर है पर वह एक जो है वो अभी भी इनमें से कम है और वो कहती है कि कहीं वो मैं ही तो नहीं, और वो कहती है कि हाँ ये सब इनको मिला के रखेगी। और वो कहती है कि अब मैं आप लोगों को ज़्यादा मुश्किल में नहीं डाल सकती, इसलिए मुझे यहाँ से अब जाना होगा। और तभी वहाँ पे अर्थ आ जाते हैं और वो चाहते हैं तो एल्सा आना से बातें करते हुए कहती है कि अब हमें यहाँ से जाना होगा, हम इनको ज़्यादा मुश्किल में नहीं डाल सकते, इसलिए हमें नॉर्थ में जाना होगा। और वो तीनों निकल जाते हैं वहाँ से। एल्सा, आना और ओलफ वहाँ से चल जाते हैं। ये सुन के क्रिस्टो को बहुत ज़्यादा दुख होता है और वो लोग वहाँ से जा रहे होते हैं तभी उनको अपने मॉम डैड की क्रैश हुई हुई शिप मिलती है और वो लोग उसके अंदर जाते हैं तो उनको वाटर प्रूफ केज मिलता है जिसके अंदर कुछ नक्शा और कुछ लिखा हुआ उनको मिलता है।
और वो देखती है कि उनके मॉम डैड भी आटा हॉलैंड ही जा रहे थे एल्सा की पता करने। और एल्सा सब कुछ पता करने के लिए वाटर स्पिरिट को बुलाती है, जो उसको कुछ पिक्चर्स दिखाती है, जिसमें पता चलता है कि उसके पेरेंट्स भी मारे गए, क्योंकि वो भी एल्सा की पावर्स का पता लगाना चाहते थे। और ये सुन के एल्सा बहुत ज़्यादा गिल्ट फील करने लगती है। उसको लगता है कि ये सब मेरी वजह से हुआ है, पर एना उसको समझाती है कि ये सब तुम्हारी वजह से नहीं हुआ, तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। और ये सुन के एल्सा भी समझ जाती है और आना को कहती है कि मुझे यहाँ से आगे अकेले ही जाना होगा, पर वो उसकी बात बिल्कुल नहीं सुनती। तो वो आना को और ओलफ को वहाँ से भेज देती है, पर वहाँ पे आना भी चालाकी दिखाती है और वहाँ से उसके रास्ता बदल देती है और वो लोग वाटर में चले जाते हैं जहाँ पे वो अर्थ सोई हुई होती है और उनसे बचते हुए आगे जाते हैं। और दूसरी तरफ एल्सा भी अब जा रही होती है पानी से, पर वो वाटर उसको बाहर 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 फेंक देता है, इसलिए वो अपनी पावर यूज़ करती है और वहाँ से आगे जाती है। और तभी वहाँ पे वा, वाटर स्पिरिट आ जाती है और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होती है, पर एल्सा उसको कंट्रोल करती है और उसको वहाँ पर ले जाती है। और अब वो अंदर जाती है तो उसको वही साउंड आने लगता है और वो जान जाती है कि वही वो पांचवी स्पिरिट है और वो उसके अंदर जाती है और देखती है कि ये उसकी मॉम जब उन्होंने उसको बचाया था उनके फादर को, तो तब उनकी ये आवाज़ उन्होंने की थी और यही उसके कानों में आती है। और उसको पास्ट के कुछ सीन नज़र आते हैं और वो ये देखती है कि वहाँ पर उसके फादर यानी उसके दा, उसके दादा प्लान बना रहे होते हैं कि कैसे हम लोगों ने उनसे ये जगह हासिल करनी है और वो कहीं पर जाने लगते हैं। ऐसा जब उनके पीछे पीछे जाती है तो वो उसके जगह के नीचे पहुँच जाती है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अजीब होती है, अंधेरा होता है और वो वहाँ पर जैसे ही जाती है वो जमने लगती है और वो देखती है कि वहाँ पर वो लोग आराम से बैठे होते हैं, पर तभी उसके दादा जाकर उस पर अटैक कर देते हैं और वहाँ पर फाइट होने लगती है। जब ऐसा जमने लगती है तो वो एक मेमोरी बना के एना तक भेज देती है ताकि उसको पता चल जाए। और वहाँ पर एना ये देखकर समझ जाती है कि सब कुछ मेरे दादा ने ही किया था और वहाँ पर ओलफ उसको बाहर जाने का रास्ता बताता है, पर वो पिघलने लगता है। एना के हाथ में ही पिघल जाता है और एना अकेले ही बाहर जाती है और वो कोशिश कर रही होती है कि वो अर्थ जाग जाए ताकि वो उसके पीछे आए और ऐसा ही होता है। तभी वहाँ पर एरन के बाकी लोग भी उनको देख लेते हैं और वो भी यही चाहते थे कि बाकी भी जाग जाएं और इस डैम को तोड़ दें। और ऐसा ही होता है, वो गुस्से में आ जाते हैं और उस डैम पर पत्थर फेंकने लगते हैं, जिसकी वजह से एना तो गिरते गिरते बचती है और उसको कुछ लोग बचा लेते हैं। और तभी वहाँ पर वो डैम टूट जाता है और पानी तेज़ी से एरनडेल की तरफ जाने लगता है और तभी वहाँ पर एल्सा आ जाती है और उसको रोक लेती है अपनी पावर यूज़ करके और एरनडेल बच जाता है। जिसके बाद एल्सा तो अब अब अपना शहर भी बचा लेती है और उधर से भी सारी धुंध हट जाती है, जिसकी वजह से सब लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और सब फ्री हो चुके थे। और एल्सा उसको बताती है कि आना मैं ही वो फिफ्थ स्पिरिट हूँ और मैं ही इन सबको आपस में जोड़ के रखती हूँ और वो बहुत ज़्यादा खुश होती हैं और अब वो लोग ठीक हो चुके थे सब। और उसके बाद एल्सा अब ओलफ को भी दोबारा से बना देती है और अब वो सब खुशी खुशी रहने लग जाते हैं। और यहाँ पे इस movie का एंड हो जाता है। अगर आपको ये movie पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching.